श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। दर्शकों, मंगलवार के दिन ज़रूर करें। मंगलवार का दिन सर्वश्रेष्ठ होता है। इस दिन आर्थिक तंगी को दूर करने के लिए पीपल के पत्ते का उपाय बहुत ही कारगर माना जाता है। मंगलवार के दिन बजरंगबली को 11 पीपल के पत्ते अर्पित करें। ध्यान रखें कि इसमें से एक भी पत्ता खंडित नहीं होना चाहिए, साफ़ स्वच्छ पत्ते होने चाहिए। इन पत्तों की माला बनाकर हनुमान जी को अर्पित करने से व्यक्ति को लाभ होता है और उसके कष्ट दूर हो जाते हैं। अगर बहुत ज़्यादा कर्जा भी हो गया होता है तो वे भी उतर जाते हैं। मंगलवार के दिन नारियल से जुड़ा ये उपाय भी बहुत ही खास होता है। यदि कोई व्यक्ति मंगलवार के दिन नारियल लेकर किसी हनुमान मंदिर में जाए और अपने सिर के ऊपर से सात बार घुमाकर हनुमान जी के सामने फोड़ दे तो इससे घर की सारी विपदाएँ दूर हो जाती है। घर में आ रही कला कलेश भी दूर हो जाती है। किसी भी बुरी शक्ति का घर में साया नहीं रहता है। मंगलवार के दिन हनुमान जी को सिंदूर का चोला चढ़ाना बहुत ही शुभ होता है। ध्यान रहे, ये चोला महिलाएँ नहीं चढ़ा सकती हैं। मंगलवार के दिन हनुमान जी को सिंदूर और चमेली का तेल अर्पित करने से बजरंग बली जल्द ही प्रसन्न होते हैं और सुख समृद्धि का आशीर्वाद देते हैं। हनुमान जी को तुलसी बेहद प्रिय है। मंगलवार के दिन किसी मनोकामना के साथ यदि हनुमान जी के चरणों में तुलसी के पत्ते पर सिंदूर से श्री राम लिखकर उन्हें अर्पित किया जाए तो इससे व्यक्ति की जो भी मनोकामनाएँ होती हैं वे जल्द ही पूरी हो जाती हैं और भक्तों की सारी विपदाएँ दूर होती हैं। मंगलवार के दिन हनुमान जी को बूंदी के लड्डू का भोग लगाने से भी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती हैं। मंगलवार के दिन ओम हन हनुमते नमः मंत्र का 108 बार जाप करने से व्यक्ति के मन को शांति मिलती है और उसके घर में आ रही परेशानियाँ दूर होती हैं। दर्शकों, उम्मीद करते हैं आज के ये उपाय आप लोगों को पसंद आए होंगे। पसंद आए तो वीडियो को लाइक अवश्य करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल न भूलें। मैं मिलती हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।